क्लास 9 के exercise 12 का introduction या इसके बारे में concept या इसके जो भी फोर्मूलेज है उनके बारे में मैं आपको बताता हूँ तो इसमें हमें करना क्या है कि हमें area of triangle या फिर किसी quadrilateral का area निकालना है तो हमें दो तर ऐसे निकालना है सिर्फ by Huron's formula या फिर by right angle थीक है तो Huron's formula क्या होता है Huron's formula equals to S bracket S minus A and then S minus B multiply में S minus C ठीक है जहाँ पर A, B, C जो हैं ये सभी sides of triangle Sides of triangle होती है और S जो हमारा होता है S जो होता है S equals to A plus B plus C by 2 सभी sides का plus को 2 से divide कर दिया जाए या फिर हम कह सकते है perimeter by 2 perimeter को अगर हम half कर देंगे है तो वो S की value हमें देगा ठीक है S equals to half of perimeter ठीक है जब हमें कोई right angle दे रखा हो ठीक है जैसे इस Huron's formula के लिए अगर हम triangle बनाएं तो कुछ ही स्थरेगा बना सकते है ये side होगी A, B, C ठीक है अगर हमें right angle दे रखा हो तो right angle हमारा किस तर रहेगा होता है right angle होगा हमारा कुछ इस तर रहेगा जिसमें एक angle 90 degree इसमें एक side हो जाएगी base एक हो जाएगी perpendicular 90 degree के सामने होगी हमारी hypotenuse ठीक है अगर हमें कोई भी 2 side given है माल लेते हैं हमें base given है 3 perpendicular given 4 तो हमें hypotenuse अगर हमें 2 side भी पता है तो भी हम इसका area निकाल सकते हैं और third side भी हम इसकी निकाल सकते हैं ठीक है तो बेश कैसे निकाल लेंगे सूरी hypotenuse कैसे निकाल लेंगे by by पाइफागोरस theoretically पाइफागोरस theoretically क्या कहती है hypotenuse का square equal two base का square plus में perpendicular का square तो hypotenuse का square निकालना है यहां से तो बेश कितना है हमारा 3 then three का square or perpendicular है 4 तो four का square तो hypotenious का square आ जाएगा 3 का square 9 प्लस में 4 का square 16 दोनों को plus करने पर आ जाएगा 25 और इदर आ जाएगा hypotenious का square लेकिन हमें निकालनी है सिर्फ hypotenious तो दोनों तरफ root लगाएंगे hypotenious आ जाएगी हमारी h का square में से 1 h बार आएगा इसी तरह 5 multiply में 5 लिख सकते हैं 25 को तो उसमें से आ जाएगा 5 तो इस तरह से हम निकाल लेंगे पाइथ अगोरस theorem अप्लाई करके third side की सी भी right angle triangle की ठीक है लेकिन आब आते हैं area पर area कैसे निकाल लेंगे अगर हमें कोई right angle दे रखा है right angle triangle दे रखा है तो right angle triangle का area होता है half multiply में base multiply में perpendicular height ठीक है यह simply हमें formula लगाना है अब अगर हमें कोई quadrilateral given है उसका हम क्या अगर उसका area कैसे निकाल लेंगे मान लेते हैं हमें कोई quadrilateral given है कुछ इस तरह का ठीक है हमें कोई कोई भी side दे रखी है तो हम क्या करेंगे इसमें diagonal बना लेंगे ठीक है ठीक है diagonal बनाने के बाद मान लेते हैं हमें given है यह वाला 90 degree angle तो यह side और यह side और यह हो जाएगा इसकी hypotenious ठीक है इसकी चारो साइड हमें given है और mid जो diagonal है उसकी length हमें निकाल लेंगे तो यह हो गया hypotenious hypotenious का square यह होता है बेस का square बेस का square प्लस में perpendicular का square बनाद पाइतागोरस ठीक है और हम से हम यह निकाल लेंगे and उसके बाद हमें यह side और यह side और यह side पता है तो इसका area निकाल लेंगे और इसका area निकाल के दोनों को plus कर देंगे तो हमारा quadilateral का area आजेगा ठीक है concept में सिर्फ इतना ही है हमें S, ABC और यह वाला जो formula है इनको हमें ध्यान रखना है ठीक है